नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ आरजे अंजू। धर्म गंगा में आज बात करेंगे प्रेम की। जी हाँ, प्रेम। प्रेम वो शक्ति है, वो उपहार है ईश्वर का दिया हुआ, जिससे ईश्वर भी अछूता नहीं है। प्रेम से इंसान को क्या, इस संसार को क्या, आप ईश्वर को अपना बना सकते हैं। वो खिंचा चला आएगा। डोर कच्ची है मगर सच्ची है। तो आज धर्म गंगा में आज हम आपको ये बताएँगे कि प्रेम की महिमा क्या है। मीरा जी जब भगवान कृष्ण के लिए गाती थी तो भगवान बड़े ध्यान से सुनते थे। सूरदास जी जब पद गाते थे तब भी भगवान सुनते थे। और कहाँ तक कहूँ, कबीर जी ने तो यहाँ तक कह दिया, चींटी के पग नुपुर बाजे, वह भी साहब सुनता है। जी हाँ, एक चींटी कितनी छोटी होती है, है ना? अगर उनके पैरों में भी घुंघरू बाँध दे तो उसकी आवाज को भी भगवान सुन लेते हैं। यदि आपको लगता है कि आपकी पुकार भगवान नहीं सुन रहे तो ये आपका वहम है। जी हाँ, या तो ये आपका वहम है या फिर आपने भगवान के स्वभाव को जाना ही नहीं है। कभी प्रेम से उनको पुकारे तो सही, मगर प्रेम से, ये ध्यान रहे, कोई छल कपट, कोई प्रयास नहीं होना चाहिए। जो भी हो वो दिल से, वो हृदय से होना चाहिए। उनकी याद में आँसू गिराओ तो सही। एक बात और कहना चाहती हूँ आपसे कि आप जब इस सांसारिक दुनिया में जो है आप किसी व्यक्ति के लिए अपने प्रेम को प्रदर्शित करते हैं, आपकी प्रेम की ये इंतहा होती है कि आप उसके लिए आँसू तक बहाते हैं, लेकिन शायद उसका दिल ना पिघले इतना, लेकिन ईश्वर आपके प्रेम में बहाए गए आंसुओं की कीमत को समझते हैं। जी हाँ, लेकिन वो आँसू भी आपके हृदय से निकलने चाहिए, आँसू सच्चे होने चाहिए। मैं तो यहाँ तक कह सकती हूँ कि केवल भगवान ही है, केवल भगवान ही है जो आपकी बात को सुनते हैं। एक छोटी सी कथा संत बताते हैं।
एक भगवान जी के भक्त हुए थे, उन्होंने 20 साल तक लगातार भगवत गीता का पाठ किया। अंत में भगवान ने उनकी परीक्षा लेते हुए कहा, अरे भक्त, तू सोचता है कि मैं तेरे गीता के पाठ से खुश हूँ? तो ये तेरा वहम है। मैं तेरे पाठ से बिल्कुल भी प्रसन्न नहीं हुआ। जैसे ही भक्त ने सुना तो वो नाचने लगा और झूमने लगा। भगवान ने बोला, अरे मैंने कहा कि मैं तेरे पाठ से खुश नहीं हूँ और तू नाच रहा है। तो भक्त बोला, भगवान जी आप खुश हो या नहीं हो ये बात मैं नहीं जानता, लेकिन मैं तो इसलिए खुश हूँ कि आपने मेरा पाठ कम से कम सुना तो सही, इसलिए मैं नाच रहा हूँ। तो ये होता है भाव, ये भाव होता है प्रेम का, कि प्रेम में आप जिससे प्रेम करते हैं, यदि वो आपसे कोई शिकायत भी करता है या आपकी खामियां भी निकालता है, तो आपका इसका कुछ असर नहीं होता, बल्कि आप उसमें भी कुछ ना कुछ सकारात्मक सोच ही लेते हैं। वो इसलिए सोच लेते हैं क्योंकि आप प्रेम में हैं। तो थोड़ा सोचिए, जब द्रौपदी जी ने भगवान कृष्ण को पुकारा तो क्या भगवान ने नहीं सुना? भगवान ने सुना भी और लाज भी बचाई उसकी। जब गजेंद्र हाथी ने ग्राह से बचने के लिए भगवान को पुकारा तो क्या भगवान ने नहीं सुना? भगवान ने बिल्कुल सुना और भगवान अपना भोजन छोड़ कर आए थे उनकी सहायता करने के लिए। कबीरदास जी, तुलसीदास जी, सूरदास जी, मीराबाई जी, श्री जाने कितने संत हुए जो भगवान से बातें करते थे और भगवान भी उनकी सुनते थे। इसलिए जब भी भगवान को याद करो, उनका नाम जप करो, तो ये मत सोचना कि भगवान आपकी पुकार सुनते होंगे या नहीं। कहने का अर्थ ये है कि यदि जैसे आप ईश्वर से प्रेम करते हैं, वैसे ही अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो ये मत सोचिए कि वो आपके प्रेम का प्रत्युत्तर देगा या नहीं, या वो सुन रहा है या नहीं सुन रहा। आप बस अपना कर्तव्य कीजिए, आप बस अपना कर्तव्य कीजिए और अपनी तरफ से अपना सौ प्रतिशत दीजिए प्रेम में।
बाकी सब कुछ उस ईश्वर पे छोड़ दीजिए। कोई संदेह मत करना, बस हृदय से उनको पुकारना। तुम्हें खुद लगेगा कि हाँ, भगवान आपकी पुकार को सुन रहे हैं। सुन रहे हैं ना आप भी? तो इसी के साथ मैं लूँगी अनुमति, फिर से धर्म गंगा में एक नए विषय के साथ उपस्थित हो जाऊँगी। तब तक के लिए करते रहिए काम, लेते रहिए प्रभु श्री राम का नाम। नमस्कार।